mycartoontv.
गांव का एक सेठ अब वहां का मंत्री बन गया था। मंत्री बनने की खुशी में उसने रात को पार्टी रखी थी।
अरे ओ नचनियो, क्या नाची हो आज तुम। तुमने तो यहाँ पर सबको ही नचा दिया। <laughs> और इस नाच से तो मैं पागल हो गया हूँ।
<laughs> पागल हो गए हो तो क्या अकल ठिकाने लगा दूं तुम्हारी? हाँ अंजू, ये कुछ ज्यादा ही बहक रहा है। चलो इसको और इसके सब साथियों को थोड़ा सा सबक सिखाई देते हैं। ठीक है मंजू, जैसी तेरी मर्जी। अंजू और मंजू दोनों सबके बीच में खड़ी हो जाती हैं और उन सबको अपने पास बुलाती हैं। आ जाओ तुम सब, <laughs> हमारे पास आओ और पास आओ। सब बदमाश उन दोनों को चारों तरफ से घेर लेते हैं। जैसे ही वो उन दोनों के नजदीक पहुंचते हैं, उन सब बदमाशों के होश उड़ जाते हैं, क्योंकि अब उनके सामने दो लड़कियां नहीं, दो चुड़ैलनें थीं। और वो दोनों उन सब की पिटाई करना शुरू कर देती हैं। सबको मारने के बाद जग्गू बचता है तो वो अपनी जान की भीख मांगता है।
<laughs> मुझे छोड़ दो, मैं ऐसा कभी नहीं करूंगा, मुझे छोड़ दो।
लेकिन हम तो चाहते हैं कि तू ऐसा ही करे। <laughs> आज तो मैं तेरा खून पीऊंगी। <laughs> नहीं, मैं इसका कीमा बनाकर खाऊंगी। नहीं, मैं पहले इसका खून पीऊंगी। दोनों चुड़ैलों की बातें जग्गू बेचारा सुन रहा था। उसको यहाँ से भागने का कोई भी रास्ता नहीं सूझ रहा था।
हे भगवान, ये मैं किन दो चुड़ैलों के बीच में फंस गया। एक मेरा खून पीना चाहती है और एक मेरा कीमा बनाकर खाना चाहती है।
तेरी इसी हट की वजह से हम दोनों की जान गई थी। लेकिन तू अभी भी नहीं सुधरी और ये हट नहीं छोड़ती। मैं तेरी जैसी नहीं हूँ। आखिर तू मेरी सौतेली बहन जो है, इसीलिए ही हम दोनों अलग हैं। ठीक है, पहले तू इसका खून पी ले। <laughs> आखिर तू रहेगी तो सौतेली चुड़ैल बहन ही। <laughs> ये हुई ना बात। लेकिन जब वो चुड़ैल जग्गू को पकड़ने के लिए जाती है तो वो वहां पर नहीं था। अरे वो जग्गू कहाँ चला गया? अभी तो यहीं पर था। चलो उसको ढूंढो जल्दी, कहीं ऐसा ना हो कि खून भी ना मिले और कीमा भी रह जाए, हम दोनों को भूखा ही सोना पड़े।
दोनों चुड़ैल बहनें जग्गू को तलाश करती हुई वहां से बाहर जाती हैं। जग्गू सुनसान रास्ते पर भाग रहा था।
दिखाई तो नहीं दे रही वो दोनों, बस थोड़ी देर और ना आए तो मैं यहाँ से भागता हुआ अपने घर पहुंच जाऊंगा।
जग्गू भागता हुआ जा रहा था कि अचानक उसके पैर रुक जाते हैं और वो आगे नहीं भाग पाता।
ये क्या हुआ, मेरा पैर किसने रोक लिया?
<laughs> क्या सोचता है कि हम सौतेली चुड़ैल बहनों से बचकर चला जाएगा तू? <laughs> वो उसको पकड़ती है और अपने साथ लेकर चली जाती है।
मुझे जाने दो, मुझे जाने दो।
जग्गू बहुत चीखता चिल्लाता है, लेकिन चुड़ैल बहनें उसको अपने साथ ले जाती हैं। अगले दिन सुबह मंत्री जी के आदमियों को मंत्री के बेटे की लाश मिलती है। पूरे गांव में ये बात फैल जाती है कि जंगली जानवरों ने मंत्री जी के बेटे को मार डाला।
हमारे गांव में पहले तो ऐसा कभी नहीं हुआ कि जंगली जानवरों ने यहाँ पर किसी पर हमला किया हो। और जंगल तो कितना दूर है हमारे गांव से, पहले तो रास्ते में दो और गांव भी पड़ते हैं।
तुम ठीक कहते हो भीमा, अगर जानवर ये सब करते तो दूसरे गांव से हमको ये सब पता चल जाता।
ये हो ना हो कोई भूत प्रेत का ही काम है। आप क्या कहते हो सुखी काका? भाई आपने तो हमसे ज्यादा दुनिया देखी है।
तुम ठीक बोल रहे हो भीमा, ये जरूर किसी भूत चुड़ैल का ही काम है, इसलिए अब हमको थोड़ा ध्यान से रहना होगा।
अगली रात फिर से आती है और वो चुड़ैल बहनें फिर से वहां पर आ जाती हैं। मंजू, किसी दूसरे गांव में चलते हैं आज। कल भी इसी गांव में हमने शिकार किया था। नहीं, मुझे इसी गांव में शिकार करना है। देख, तू फिर से हट करने लगी। मैंने कहा ना कि आज दूसरे गांव में चलते हैं। और मैंने कहा ना कि इसी गांव में हम किसी को पकड़ेंगे। तू हमेशा सौतेली के जैसे ही मुझसे बात करती है। ठीक है अंजू, कहीं तेरी इस हट से हमको कोई भस्म ही ना कर दे। दोनों चुड़ैल बहनें वहां पर घूमने लगती हैं और अपना शिकार देखने लगती हैं। तभी उनको बैलगाड़ी पर कोई आता हुआ दिखाई देता है। तुम यहीं पर रुको, मैं अभी उसको हवा में उड़ाकर लाती हूँ। इतना बोलकर मंजू वहां से बैलगाड़ी की तरफ जाने लगती है। बैलगाड़ी के नजदीक पहुंचकर वो बैलगाड़ी के सामने आ जाती है। बैलगाड़ी एकदम से रुक जाती है। <laughs> अरे वाह, बैलगाड़ी में तो दो शिकार है। हाँ, मजा आ गया फिर तो।
बाबा बचाओ, सामने एक चुड़ैल आ गई है।
शांत रहो बिरजू, डर क्यों रहे हो?
बाबा सामने चुड़ैल खड़ी है जो हमको खाने की बात कर रही है और आप बोल रहे हो कि डर क्यों रहे हो।
बिरजू डरो मत, ये चुड़ैल हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती।
<laughs> क्या बच्चों वाली बात करता है ये बाबा।
चुड़ैल, अगर तू भस्म नहीं होना चाहती तो चुपचाप हमारा रास्ता छोड़ दे, क्योंकि हम किसी को बिना वजह कुछ नहीं कहते।
<laughs> देखो तो इस बूढ़े बाबा को, ये हमको भस्म करने की बात कर रहा है। <laughs> अभी तुझे हम अपनी ताकत का नमूना दिखाती हैं। दोनों चुड़ैल बहनें अपनी ताकत से बाबा पर हमला करती हैं, जिससे बाबा दूर जाकर गिरते हैं, जिसके बाद वो बिरजू के पास पहुंच जाती हैं। आज तो तेरा सर तोड़कर उस खोपड़ी को चबाकर खाऊंगी मैं। <laughs> नहीं, मैं तो इसके सिर को आग में भूनकर खाऊंगी। <laughs> तुम फिर से जिद करने लग गई। मैं तुम्हें कितनी बार ही समझा चुकी हूँ, ऐसी हट मत लिया कर, लेकिन तू मरने के बाद भी ये बात नहीं समझ पाई। उधर बेचारा बिरजू डर से कांप रहा था और उसको अपने सामने मौत नजर आ रही थी।
बाबा बचाओ मुझे, ये चुड़ैल तो मेरा सर भून कर खाने की बात कर रही है।
<laughs> वो बेचारा तो खुद की जान नहीं बचा सका, तो भला अब तुझे कैसे बचाएगा? <laughs> चुड़ैल बहनें बिरजू की तरफ बढ़ने लगी और बस बिरजू की जान लेने ही वाली थी कि उनके ऊपर एक जोरदार हमला होता है, जिससे वो दोनों अलग अलग दिशाओं में जाकर गिरती हैं।
मैंने कहा था ना कि तुम दोनों यहाँ से चुपचाप चली जाओ, लेकिन तुमने मुझ पर हमला किया और मेरे क्रोध को जगा दिया है। अब तुम दोनों की खैर नहीं।
बाबा जमीन से दो छोटे पत्थर उठाते हैं और फिर मंत्र बोलने लगते हैं। दोनों चुड़ैल बहनें भी अब संभल गई थीं और वो बाबा की तरफ गुस्से से बढ़ने लगती हैं। आज इस बूढ़े को तो मैं कच्चा ही चबा जाऊंगी। नहीं, इसको तो मैं कच्चा चबाऊंगी। बाबा अपने हाथ के पत्थरों को उन दोनों चुड़ैलों के ऊपर गिरा देते हैं, लेकिन आगे जो हुआ उसको देखकर बिरजू के साथ वो दोनों चुड़ैल बहनें भी नहीं समझ सकी, क्योंकि वो दोनों छोटे पत्थरों का आकार बढ़ता हुआ जा रहा था।
अंजू, ये क्या हो रहा है? ये पत्थर तो बड़े होते जा रहे हैं और हमारी तरफ ही बढ़ रहे हैं। हाँ मंजू, पहले तो खुद को इनसे बचाओ। और वो दोनों चुड़ैल बहनें पत्थरों से खुद को बचाने लगी, लेकिन बचा नहीं सकी। दोनों पत्थर उस चुड़ैल बहनों के ऊपर हमला कर चुके थे और उन दोनों को ले जाकर दूर गिरते हैं। दोनों चुड़ैल बहनें अब उन पत्थरों के नीचे दबी हुई कराह रही थीं। ये सब देख बिरजू भी खुश हो गया और नाचने लगा।
वाह बाबा, आपने तो कमाल कर दिया, दोनों चुड़ैलों को अच्छा सबक सिखाया।
बिरजू, तुम्हारे पास कोई रस्सी है तो मुझे दे दो।
बिरजू अपनी बैलगाड़ी से एक रस्सी निकालकर बाबा को दे देता है। बाबा रस्सी को पकड़कर फिर से कुछ मंत्र बोलने लगते हैं। उधर वो दोनों चुड़ैल बहनों ने भी पत्थर को अपने ऊपर से हटा लिया था और अब गुस्से से बाबा की तरफ जाने लगी। दोनों अपने भयंकर रूप में आ गई थीं और अपना आकार भी पहले से बड़ा कर लिया था। अब तू मरेगा बूढ़े। बाबा ने उस रस्सी को उन चुड़ैल बहनों की तरफ उछाल दिया। वो रस्सी एक जाल बनकर गई जिसमें वो दोनों चुड़ैल बहनें कैद हो गई थीं।
अब बोलो, क्या तुम दोनों को इस जाल के अंदर ही भस्म कर दूं? बोलो।
नहीं नहीं बाबा, ऐसा मत करना, मत करना। यहाँ से भाग अंजू, इस बूढ़े से बाद में निपट लेंगे। दोनों चुड़ैल बहनें जाल के साथ ही वहां से भाग जाती हैं और बाबा भी बैलगाड़ी से अपनी मंजिल की तरफ बढ़ जाते हैं। गांव में गांव वाले बाबा का इंतजार कर रहे थे। सुखी काका बाबा को गांव में होने वाली सारी घटना के बारे में बताते हैं। सब जानने के बाद बाबा बिरजू को बोलते हैं,
बिरजू, चलो यहाँ से वापस, क्योंकि इनकी समस्या का समाधान तो हो चुका है। लेकिन बाबा, हमारे गांव वाले बहुत दहशत में हैं और अभी तो आपने बस हमारी बात ही सुनी है, उसका उपाय तो किया ही नहीं।
फिर बिरजू उन सबको चुड़ैल बहनों वाला सारा किस्सा सुना देता है। सब लोग समझ जाते हैं कि बाबा ने समस्या का समाधान कर दिया है और सब बाबा का धन्यवाद करते हैं।